ओडियू टू अनुभूत योगावली फलित जोतिश लेखक महा महोपाध्याय पंडित कल्यान्दत्षर्मा जोतिशाचारिय राष्ट्रपति समानित एवं रॉक्टर प्रोफेसर देवी प्रसाथ त्रिपाथी कुम लगन में अत्वा व्रिष्चिक लगन में सित होकर तथा गुरू दुतिय धन भाव में सित होने पर महाधनी लक्षाधि योग बनता है गुरू धन का कारक होकर धनु भाव में सित होने शुक्र उसके वे भाव में सित होने से भाव, भावेश और कारक तीनों में वे भाव में हो जाता है सिंग अत्वाव व्रिष्चिक लगन में जन हो गुरु पंचम भाव में और शुक्र चतुर्थ भाव में हो तो बहु पुत्रवान योग बन जाता है सिंग लगन में पंचम में धनु राशी का गुरू स्थित हो तो उसमें व्य भाव में शुक्र की इस्तिती पंचम भाव अर्थात पुत्रों की व्रधी करता है क्योंकि शुक्र पंचम भाव, पंचम भावेश और पंचम भाव के कारक तीनों से व्य स्थान में पढ़ जाता है। इस प्रकार अन्य भावों के भी द्वादश में शुक्र का विचार करना चाहिए। राज्ये सम्मंदी विचार में दशम स्थान, दशम से दशम, सब्तम स्थान, लगनेश, सूर्य और दृतिये जिससे प्रशाशन का विचार किया जाता है। यदि दृतिये भाव का स्वामी सिंगहासन पारा वतांश आदी में बली होकर गुरु द्वारा दृष्ट हो तो सैंक्रो मनुष्यों का आधिकारी होता है। सब्तम भाव, दशम भाव तथा सूर्य राज्य भाव को अत्यदिक प्रबलता उप्रोक्त ग्रह स्थिती से मिलती है। सिंग अत्वाल गन्या लगन हो और उस पर शनी की दिश्टी हो तो दीर्ग रोगी योग बनता है। यदि व्रिश लगन का जन्म हो तृतिया में राहू, चंद्र नवम में केतू, दशम में शनी, द्वादश में सूर्य हो तो जातक की माता को दीर्ग रोगी बनाते है। चतुर्थ थेश सूर्य पर शनी की दिश्टी, चतुर्थ भाव पर शनी की दिश्टी है। शनी माता के शष्ट स्थान रोग का स्वामी है। माता के शष्ट स्थान मकर राशी में केतु स्थित है। चतुर्थ भाव का कारक चंद्र राहु केतु से अकरांत है। अते माता को दिर्ग रोगी होने का प्रबल योग बन रहा है। सिंग लगन का स्वामी चतुर्थ भाव माता के घर में सूर्य तथा चंद्र जो माता भाव का स्थित कारक होकर उच्चस चतुर्थ को देख रहा है। इस प्रकार लगन सूर्य और चंद्र का समंध होने से जातक का जन्म मात्री कुल में होने का योग बनता है। जन्म लगन में शुब ग्रहा हो अत्वा लगन पर शुब ग्रहा की दृष्टी तथा लगनेश बलवान हो तो जातक बच्पन से ही सुखी होता है। परस पर शुब ग्रहों का केंद्र में होना अत्वा एक, चार, साथ, दस भावों में शुब ग्रहों का होना दिरगायू योग बनाते हैं, शुब ग्रहों का केंद्रस्त होना लगन को बल देता है, यदि ग्रहस्व छेत्र अत्वा उचराशी में होकर परस पर केंद्र योग बनाते हों तो कारकाख्य योग बनता है यह योग भी शुप फल कारक होता है इस योग में केंद्र स्थान में ग्रह का दोनों आवशक नहीं है कारकाखे योग दिरगाईू कारक होता है ग्रह उच राशी, मितर राशी, स्वग रिही होकर परसपर केंद्र गत हों यह आवशक नहीं कि वे लग्न से भी केंद्र गत हों तब भी प्रढ़ कारकाखे योग बन जाता है इससे चतुर्त और दशम भाव गत केंदर योग अधिक प्रबल होता है यदि चंदर से दशम भाव में सूर्य हो और चंदर पाप ग्रहों से युक्त हो तो माता को अलप चीवी योग बन जाता है शुब ग्रहों का केंदर स्थ होना परसपर केंदर में होना बलवान ग्रहों का परसपर केंदर गत होना कार काख्य योग बनाकर जातक को दिरगायू प्रदान करता है इसके विपरेत पाप ग्रहों का केंद्र में होना परस्पर केंद्र में बली पाप ग्रहों का केंद्रस्थ होना अलपायू योग बनाते हैं सरवार्थ चिंता मनी में पाप ग्रहों की स्थिती वशात अनेक अलपायू योग लिखे हैं जन्म लगन और लगनेश सूर्य लगन और लगनेश चंद्र लगन और लगनेश अर्थात जन्म लगन चंद्र लगन और सूर्य लगन से इनके लगनेशों से जातक के लगन सम्मंदी विचार करने चाहिए यमलादी योगों का भी इसी प्रकार विचार करना चाहिए व्रिहत जातक गरंथ में परपुरुष से उत्पन, जात योग में ना लग्न मिंदुच गुरूर निरीक्षते, इस श्लोग द्वारा लग्न चंदर व सूर्य लग्न तीनों से पर जात योग दरशाया गया है, व्रिहत पराशर होरा गरंथ में सुदर्शन चक्र द्वारा भी इसकी पुष्टि की है अर्थार जन्म लगन किसी राशी का हूँ जंदर जिस राशी में स्थित्थू उस लगन राशी और उस लगन के स्वामी द्वारा विचार करना चाहिए खलित करंथों में यमल योग में इस प्रकार का विचार किया है लगनेश निरबल हूँ, नीच', अस्थ, पाप, युथघिष्ट, 6,8,12 स्थानों के स्वामी से युत द्रिष्ट हो इन योगों से लगनेश निर्वली हो जाता है। यदि ऐसी स्थिती में लगनेश सुर्य हो खड़ी में चंदर से रक्त में रोग होता है। इस प्रकार अन्यों के निर्वल होने पर उन ग्रहों का शरीर में धातुओं पर प्रभावों तत जन्य व्यादी उत्पन करते हैं। जल्प मासपेशियों में, बुद्ध त्वचा में, गुरु मज्जा में, चर्भी में, शुक्र वीरिये में, शनी राहू, सनायू नसों में रोगोत पत्ति करते हैं। भाव यह है, जब कोई ग्रह छे, आठ, बारा स्थान में या इनके भावेश की यूती द्रिष्टी नीच अस्तंगत पाप द्रिष्ट यूत हो, शुब यूती द्रिष्ट ना हो, तो अपने धातु के प्रकोप से व्यादी उत्पन करता है। यदि लगनेश लगनमी हो और पापांकरांत हो तो लगनस्त राशी द्वारा अंग का विचार कर रोग का ज्यान करना चाहिए। कुम्ब से जंगा में, मीन से पैर में बिमारी होती है। लगन में चंद्रसवग छेत्री हो, वह मंगल और सूर्य से द्रिष्ट हो, तो मनुष्य कुबड़ा होता है। मीन लगन में शनी सूर्य और मंगल से द्रिष्ट हो, तो मनुष्य लंगड़ा होता है। इस योग के लिए सूर्य और मंगल की दृष्टी लगन और लगनेश दोनों पर होनी चाहिए। शश्टेश दुतिय भाव को और दुतियेश को देखे तथा दुतिय भाव का स्वामी शश्ट भाव में हो तो दत्तक योग बनता है। कुम्ब लगन में गुरु द्वादश में नीच होकर राहू के साथ हो मनुश्य धन और चरित्र दोनों से रहित होता है। चतुर्थ भाव में भावन भूमी जायदात का भी विचार होता है। ज़िशनी चतुर्थ भाव को देखता है हो तब जमीन जायदात की विद्धी करता है। क्योंकि शनी ख्षेत्र का कारक है। जैसे बुद्ध विद्या बुद्धी का कारक है। बुद्ध का पंचम बैठना विद्या प्रदान करता है लेकिन पाप दृष्ट नहीं होना चाहिए। इसी नियमा अनुसार शनी जो आयोश का कारक है जब अश्टम स्थान को देखता है या अश्टम में बैठता है तो आयोग की विद्धी करता है। विष्ट और तुला में शनी कारक अर्थात केंद्र और ट्रिकोन का स्वामी होने से शुपफल प्रदख होता है। जैसे मेशादी राशियां काल पूरुष के अंगों को दिर्शाती हैं वैसे ही लगनादी भाव भी अंग का प्रदर्शन करते हैं। यदि एक ही संख्या वाले भाव तथा राशी पर तथा उनके स्वामियों पर पाप ग्रहों की द्रिश्टी हो या उनके साथ स्थित हो तो काल पूरुष के द्वारा जो अंग प्राप्त होता है उसमें रोग होता है। जैसे किसी भी लगन का जन्म हो यदि चतुर्थ भाव या चतुर्थ थेश या चंद्र या करक राशी में चारों पाप युक द्रिश्ट हो तो छाती समंदी नियोनिया ख्षय इत्यादी रोग होते हैं। भाव में लगन से शिर, दितिय से मुक, तृतिय से श्वास की नली, कंठ तथा कंधे, चतुर्थ से छाती, पंचम से पेट, शष्ट से अंतरिया, सब्तम से गुपतेंद्रिय, अश्टम से अंडकोश, नवम से कमर, दशम से जानू, एकादश्ट से जंगा और द्वादश से पैरों का विचार करना चाहिए, जैसे पंचम राशी सिंग, सूर्य पंचम भाव, पंचमेश, इन सब पर पाप तृष्टी या इनके साथ पाप ग्रहों के योग से उधर व्यादी होती है, तुला लगन में, चंदर दशम में, शनी अस्टम में, तथा मंगल तृतिय भ होता है, क्योंकि दशम में, करक राशी में, चंदर दो पाप ग्रहों में से देखा गया है, यह योग इस्त्री वर्ग में घटता है, क्योंकि सब्तम से चतुर्थ भाव, दशम में करक राशिस्थ चंदर है, किसी व्यक्ति का मेन लगन हो, पंचम भाव पर पापी ग्रहों कि द्रिष्टी पांचवे भाव का स्वामी चंद्र सूर्य बुद्ध से युक्त हो पंचमेश चंद्र पर मंगल और शनी की द्रिष्टी को एका अदश में सूर्य चंद्र और बुद्ध का योग हो तो उदर समंदी रोग अवश्य होता है। तात्परिय यह है कि भाव, भाव स्थितराशी, भावेश और भाव से भाव एवं भाव कारक प्रह पर पाप युद्ध त्रिष्टी से उस भाव समंदी व्याधी उत्पन होती है। जिस भाव का कारक ग्रह शनी तथा राहु के साथ शर्ष्ट भाव में चला जाए, उस भाव से समंदी व्यक्ति को रोग चिरकाल तक रहता है। गुरू शनी तथा राहु के साथ वो तो पुत्र को असाध्य रोग होता है। गुरू पंचमेश भी सिंग व्या व्रिष्चिक लग्न में होता है। असिस्तिती में तो निश्चिती पुत्र असाध्य रोग में ग्रसित रहेगा। रोग का निर्णय पंचम भाव को लग्न मान कर करना चाहिए। शनि और राहू दोनों ही मंद गती ग्रह हैं अतह दिर्क काल तक रोगी बनाये रखते हैं। मकर लगन में मेश में चतुर्थ में बुध माता को रोगी बनाता है। बुद्ध शष्टेश होकर मात्री भाव में पढ़ता है तथा माता भाव से भी शष्टादी पती कन्या का स्वामी बन जाता है। मृत्यू के विचार करने में लग्न और अस्टम दोनों भाव से विचार करना चाहिए। शास्ट्र कारों ने लिखा है जब अस्टम व्य लग्न के स्वामी निर्वल हो जब शष्टेश तथा मंगल से युक्त हो तब युद में मृत्यू होती है। नवम भाव में सूरिये चंद्र स्थित होने पर पिता के मृत्यू जल में होती है। लगनादी पती निर्बल होकर नीचका होकर सूर्य से युक्त हो अत्वा पाप युक्त द्रिश्ट चतुर्थ में हो तथा निर्बल जलिये ग्रहों से चतुर्थ भाव का स्वामी का यूग हो तो जल द्वारा पिता की मृत्यू होती है। तुला लगन में शुक्र लगन में हो तथा मंगल के साथ हो तो अगनी अस्त्र शष्ट राद्वी से मृत्यू प्रदान करता है। लगनेश दुतिय भाव में हो अस्त में अस्तम में हो तो तृतिय तथा एकादश के स्वामी भी दुतिय भाव में हो तो आत्मगात से मृत्यू होती है। मिथुन लग्ण में जन्म हो और दर्शम भाव में गुरुस्तित हो तो राजे की और से धन्मान पद्वी की प्राप्ति करवाता है। आजीविका की विचार में एक, दो, दस, ग्यारा भाव से तथा इनके स्वामियों से विचार करना चाहिए। एक, दो, दस, ग्यारा भावों के स्वामियों पर राहू, सूर्य तथा शनी का प्रभाव हो अर्थात इन भावों के स्वामि के साथ में ये ग्रहों हो अत्वा इन्हें देखते हो मनुशिय डॉक्टर बनता है। अर्क लग्न में चंद्र, धन में सूर्य, व्याय में मंगल, गुरू, शश्ट में शनी, दशम में राहू, चतुर्थ में केतू स्थितों। यहां द्यूतिय भाव पर सूर्य का दशम पर राहू का, धशमादी पती पर शनी का, लाब स्थान पर सूर्य का, केंद्रिय प्रभाव लाभादी पती का, सूर्य तथा राहू का प्रभाव तथा शनी द्वारा दिश्ट होना, एवं लग्न अधिपती राहू से केंद्र म सूर्य शनी राहु डॉक्टरी सूचक ग्रहों का प्रभाव होने से डॉक्टर बनने का योग बना। कुम्ब लगन में सूर्य चंद्र बुद्ध द्वादश में शुक्र, चतुर्च में मंगल, धशम में गुरु, तृतिय में शनी राहु और नवब में केतु स्थित होने पर एक, चार, साथ, दस भाव और भावादी पती सूर्य शनी राहु के प्रभाव में होने से तृतिय में शनी और नवब मंगल स्थित है इसमें भी एक, दो, दस, ग्यारा भाव तथा भावेश सूर्य शनी राहु के प्रभाव में होने से डॉक्टर बनने का योग बनता है तुला लग में चतुर्थ में सूर्य चंद्र पंचम में शनी शुक्र भुद्ध शस्ट मे मंगल दशम में गुरू और नवब में राहु तृतिय में केतु इस ग्रहस्थिती एक, दो, दस, ग्यारा भावेश सूर्य शनी राहु के प्रभाव में हैं तुला लग में शनी, धन में सूर्य बुद्ध शुक्र सप्तम में चंद्र मंगल नवब में गुरू शस्ट में और व्यय में केतू स्थित हैं, मीन लग्न में राहू, तृतिय में शनी, शष्ट में बुद्ध, सब्तम में, अस्टम में सूर्य चंद्र नवम में, शुक्र केतू दशम में, मंगल लाब में गुरु स्थित हैं। चंद्र से 6 सब्तम अस्टम स्थानों में शुब ग्रह स्थित होने पर अधी योग बनता है, जो विशेश धन और मानप्रत योग हैं, यहां चंद्र पर तथा परवर्ती चंद्र से द्युतिय और द्वादश पर शुब ग्रह की द्रिश्टी पड़ती है। जिस भाव से अस्टम में राहू उसी भाव से एकादर स्थान में शनी स्थित हो तो स्नायू रोग अधरंग उत्पन होता है। गुरु और बुद्ध वानी के कारक तथा दो पाँच भाव वानी के मानते हैं, पते दो पाँच भाव व्य बुद्ध गुरु निर्बल हो, पाप द्रिश्ट हो तब मुख योग बनता है। व्रिश्ट लगन में जन्म हो, पुद्ध गुरु दित्य भावस्त होकर मंगल और शनी से द्रिश्ट हो तो मुख योग बनता है। शष्ट भाव में राहु सिति होना मलेच व्यक्तियों में से संपर्ग बनता है। ब्रिश लग्ण में चंद्र राहू के साथ शष्ट भाव मिस्थित होने से मलेच्व्यक्तियों से संपर्क बनाता है.